यहाँ पर मैं लिखता हूँ, तो यहाँ ऐसा है ना कि जो आप एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं उस ऑब्जेक्ट का रेफरेंस पास होता है आपको। मिसाल के तौर पे एक ऑब्जेक्ट अगर मैं सिंपल सा बनाऊं तो ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को क्या करूं कि देखने की कोशिश करूं तो obj1 जो है ना, जैसे ही मैं कंसोल से कहूँगा कि मुझे obj1 दिखाओ, तो वो क्या करेगा, वो सबसे पहले इसके रेफरेंस के पास जाएगा, ठीक है। इसकी एक वैल्यू है, जैसे कि इसकी एक वैल्यू है ये वाली नेम और एज। ये नेम और एज सपोज करें कि वो इस कंटेनर में यहाँ पर रखी हुई है, नेम और एज इस वाली कंटेनर में, ये हो गया नेम, ये हो गया एज, ठीक है। तो जैसे ही मैंने कंसोल को बोला कि ना मुझे ओबीजे दिखाने, तो वो क्या करेगा, वो सबसे पहले जाएगा हीप मेमोरी के पास। अब इस हीप मेमोरी में क्या होता है, रेफरेंस जनरेट होता है। तो इस हीप मेमोरी में एक रेफरेंस है, रेफरेंस है किस चीज़ का, इस ओबीजे का। तो इस ओबीजे का ये वाला रेफरेंस है, ये वाला रेफरेंस है जो कि है इस ओबीजे का, जो कि हीप मेमोरी के अंदर रखी है। तो अभी ऐसा है कि आप इस console.log को जैसे ही कराने कहते हैं obj1 को, तो वो जाएगा सबसे पहले रेफरेंस लेने। एक सेकंड रुकिएगा। तो वो जाएगा इसके बाद रेफरेंस लेने, ठीक है। अब रेफरेंस जो भी है इसका वो जाएगा यहाँ पर इसके पास, वो कहेगा मुझे वैल्यू दिखा दो। तो रेफरेंस गेम चल रहे होते हैं यहाँ पर। अब कैसा है ना कि मैं यहाँ पर एक लाइन ऐड कर देता हूँ, obj1 2 को मैं बराबर कर रहा हूँ obj1 के। obj2 को मैंने obj1 के बराबर कर दिया। अब पता है क्या हुआ, अब ये हुआ कि आपके पास एक और रेफरेंस क्रिएट हो गया हीप मेमोरी के अंदर। तो वो रेफरेंस किसका है, ये वाला। वो रेफरेंस किसका है, वो इस obj2 का रेफरेंस है जो कि यहाँ पर क्रिएट हो गया आपके पास।
अच्छा, इसकी वैल्यू कौन सी है? अगर मैं console.log में कहूँ कि obj2 को मुझे कंसोल कराना है, तो ये जो obj2 है ये क्या करेगा, अब आप देखिएगा कि ये जाएगा अपने रेफरेंस के पास। इसका रेफरेंस कौन सा है? इसका रेफरेंस ये वाला है, ये वाला इसका रेफरेंस है obj2 का। तो ये जाएगा अपनी उसी वैल्यू के पास, नेम और एज, इन दोनों रेफरेंस को सेम वैल्यू मिल रही है। OBJ1 के पास भी वही वैल्यू है, OBJ2 के पास भी वही वैल्यू है, लेकिन इन दोनों के रेफरेंसेस अलग हैं। तो एक काउंटर चल रहा होता है, काउंटर मतलब 1 2 3 4 5 6 वाला काउंटर। काउंटर किस पे चल रहा होता है? आपकी इस वैल्यू के ऊपर। इस वैल्यू के पास जो है कैसा होता है मैं आपको बताऊं। जब ये वाली वैल्यू थी और OBJ1 का ऑब्जेक्ट जब बना तो OBJ1 का एक रेफरेंस भी बना ये वाला, और इस रेफरेंस के ऊपर एक वैल्यू आपको जनरेट होके मिली यहाँ पर, तो इसका काउंटर हो गया 1। इसके पास, इस वैल्यू के पास कितने रेफरेंसेस हैं? एक। उसके बाद आपने बोला OBJ2 का वेरिएबल बनाया, फिर OBJ1 को OBJ2 के बराबर कर दिया, OBJ2 का एक रेफरेंस बना ये वाला। इस OBJ2 के रेफरेंस के पास वैल्यू कौन सी थी? यही वाली थी वैल्यू भी। तो इस वैल्यू के पास कितने रेफरेंसेस आ गए?
Two.
या इस तरह कर लें,
टू रेफरेंसेस,
दो।
एक रेफरेंस उसका, एक रेफरेंस इसका। अभी इसके बाद दो रेफरेंसेस आ गए। अगर मैं इसी तरीके से OBJ3 बनाऊं तो कैसा होगा?
थ्री रेफरेंस आ जाएंगे।
उसके बाद 3 रेफरेंसेस आ जाएंगे OBJ2। तो आप इस बात को समझते हैं कि वो 3 रेफरेंसेस इसके पास आ जाएंगे। मैं जल्दी थोड़ा कोशिश करता हूँ आपको समझाऊँ ये। तो यहाँ पर एक रेफरेंस और जनरेट होगा और ऐसे ऐसे करके एक रेफरेंस और जनरेट हो गया, और इसको वैल्यू कौन सी शेयर होगी? इसको यही वाली वैल्यू शेयर हो जाएगी, और इसके पास काउंटर एक और बढ़ जाएगा कि कितने इस वैल्यू को कितने रेफरेंसेस हैंडल कर रहे हैं, 3 रेफरेंसेस। एक OBJ1 का रेफरेंस, एक OBJ2 का रेफरेंस, एक OBJ3 का रेफरेंस, जो कि आपके हीप मेमोरी के अंदर है, लेकिन वैल्यू कहाँ पर है? आपके एनवायरनमेंट रिकॉर्ड के अंदर। एनवायरनमेंट रिकॉर्ड के अंदर जो चीज़ें आपके पास पड़ी हुई हैं वो उसके पास काउंटर चल रहा है, एक रेफरेंस, दो रेफरेंस, 3 रेफरेंस। अच्छा, अब हम क्या करते हैं, कंसोल का कोई काम नहीं है हमें यहाँ पर, इसका भी हमें कोई काम नहीं है यहाँ पर।
अच्छा अब देखें, अब सबको तो इस बात का पता है कि वैल्यू एक ही है, रेफरेंसेस भले अलग अलग हैं, वैल्यू तो एक ही है। तो किसी भी रेफरेंस, जी,
जी सर। जी सर।
किसी भी रेफरेंस के जरिए अगर मैं इस वैल्यू को चेंज करूंगा तो क्या होगा कि दूसरों के लिए भी वो वैल्यू चेंज हो जाएगी। जो दूसरे वेरिएबल है ना, ऑब्जेक्ट 2 का जो वेरिएबल है, ऑब्जेक्ट 3 का जो वेरिएबल बनाए, उन सब के लिए ये वैल्यू चेंज हो जाएगी। करते हैं OBJ3 को मैं कहता हूँ डॉट नेम, यहाँ पर किसके बराबर कर दें, यहाँ पर कर दें एलेक्स के बराबर कर दें, ठीक है। ताहा था उसको मैंने एलेक्स कर दिया। OBJ3 के जरिए किया है मैंने। OBJ3 के अपने रेफरेंस के पास उसी सेम वैल्यू के पास जाके नेम को क्या कर दिया इसने, एलेक्स कर दिया। तो OBJ1 का भी नेम एलेक्स हो गया, OBJ2 का भी नेम एलेक्स हो गया। देखें OBJ1 dot name क्या हो गया, एलेक्स हो गया। किसका हुआ, OBJ1 का। चेंज किसको किया था, OBJ3 का।
मुझे।
तो ये रेफरेंस आपको समझ में आया कि रेफरेंस अलग अलग आपको बन के मिलते हैं, लेकिन वैल्यू एक ही शेयर हो रही होती है, और इसके पास काउंटर भी चलता रहता है। अब हम Garbage Collection को देखते हैं। Garbage Collection में क्या होता है, देखें आपके पास ना एक होता है मार्कर और एक होता है स्वीपर। तो इसको कैसे लिखते हैं, मार्क और स्वीप कैसे लिखते हैं, यहाँ पर साइड में मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर मार्क और दूसरा क्या होता है, स्वीप। तो मार्क का काम होता है कि वो आपके ये वाली जो काउंट है ना, रेफरेंस काउंट, आपके वैल्यूज के ऊपर जो रेफरेंस काउंट है उसको देखता है। और स्वीप का काम क्या होता है, जिसका रेफरेंस काउंट जीरो हो जाए उसको वो क्या करता है, मेमोरी से Delete करा देता है, ठीक है। तो इसको मैं आपको एक ड्राइंग से समझाता हूँ। हम चलते हैं अपने एक ड्राइंग की तरफ और मैं आपको ड्राइंग से समझाता हूँ।
एक मेरे पास बॉक्स है, उसके अंदर लिखा है नेम। अब ये जो नेम आपने लिखा है, ये इसके पास एक क्या होगा, रेफरेंस होगा। मतलब आपने नेम का कोई वेरिएबल बनाया होगा, उसकी वैल्यू है ये ताहा, और आपने क्या किया, आपने फिर उसके नेम की वैल्यू को चेंज कर दिया। मिसाल के तौर पे let name is equal to Taha, आपने एक वेरिएबल बनाया, वो वेरिएबल बन गया। अब ये जो आपके एनवायरनमेंट रिकॉर्ड के अंदर जो ये वैल्यू रखी हुई है, ये इसके पास एक रेफरेंस है। किसका रेफरेंस है? नेम का, क्योंकि नेम के वेरिएबल से ताल्लुक है इस वैल्यू का। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि इन दोनों का क्या है, एक ताल्लुक है। नेम के वेरिएबल में ताहा की वैल्यू है, ठीक है। तो अब यहाँ पर कौन आएगा, यहाँ पर आएगा मार्कर और स्वीपर, मार्क और स्वीप। तो जो ये मार्क और स्वीप हैं, मार्क ने देखा कि भाई ये वाली जो मेरी वैल्यू है, ये वाली मेरी वैल्यू क्या इसके पास किसी का रेफरेंस है या इसका किसी वेरिएबल से कोई ताल्लुक है। तो मार्क ने देखा कि हाँ इसका जो ताल्लुक है वो किससे है, वो नेम से है। तो इसने इसको क्या किया, अपने रिकॉर्ड में रख लिया कि ठीक है ताहा का जो ताल्लुक है वो नेम से है। अच्छा, अब आपने पता है आगे क्या किया, आपने आगे ये किया, आपने बोला कि जो नेम है ना, उस नेम को मैं कर देता हूँ यहाँ पर एलेक्स। तो ये वाली जो वैल्यू है ताहा की, ये वाली जो वैल्यू ताहा की है वो तो अब एलेक्स हो गई। तो ये जो ताहा है, ताहा की जो वैल्यू आपके मेमोरी में थी, वो वाली जो मेमोरी है वो तो अब उसका ताल्लुक तो नहीं है ना नेम से। देखें, आपने नेम के अंदर ताहा की वैल्यू लिखी जब आपने इस वेरिएबल को डिक्लेयर किया था, और उसके बाद आपने, आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है?
जी सर।
जी जी।
जी सर।
आ रही है।
तो नेम जब आपने डिक्लेयर किया था उसकी वैल्यू आपने ताहा रखी थी, ठीक है। तो आपके पास जो वैल्यू थी वो ताहा थी, ये वाली। तो आपने मार्कर ने क्या किया, मार्कर ने देखा कि ठीक है इसकी जो ये वाली वैल्यू है ना वो ताहा है, ठीक है, और उसका ताल्लुक किससे है, इस नेम के वेरिएबल से। तो फिर आपने इस वेरिएबल का नाम चेंज कर दिया, यहाँ पर क्या कर दिया, एलेक्स कर दिया। अब जब ये एलेक्स एलेक्स किया आपने तो इस ये जो एलेक्स की जो वैल्यू है ना वो हो गई अपडेट, और ताहा जो है उसकी वैल्यू मेमोरी में रखी हुई थी लेकिन उसका ताल्लुक नहीं था किसी वेरिएबल से।
एलेक्स कर।
तो आप ये कहेंगे कि ये जो वैल्यू है इस ये अपने रेफरेंस को ब्रेक कर चुका है। तो यहाँ पर जो है ना स्वीप का काम आता है। स्वीप क्या करता है, वो देखता है कि भाई इसके पास रेफरेंस है नेम का है, ठीक है, इसके पास कोई रेफरेंस है नहीं है ना। तो जब इसके पास कोई रेफरेंस नहीं है तो ये क्या करेगा, ये इसको मेमोरी में से Garbage Collection में डाल के Delete कर देगा। और ये सारा काम जो है वो ऑटोमेटिक हो रहा होता है, आपको करना नहीं पड़ता। कुछ कुछ लैंग्वेजेस के अंदर ये करना पड़ता है हमें, लेकिन javascript के अंदर जो है ना ये ऑटोमेटिक हो जाता है। तो अंदर बैकएंड में कौन काम कर रहा होता है, मार्क और स्वीप। तो इसका काम यही होता है, ये तमाम उसको देखता है, इसके पास अगर रेफरेंस है तो वो उसको क्या करता है, मार्क के पास नोट करके रख लेता है, और जिसके पास कोई रेफरेंस नहीं है उसको क्या करता है, स्वीप की मदद से Delete करके मेमोरी को खाली कर देता है। इसको मैं आपको ना एक और तरीके से भी समझाता हूँ। देखें, ये आपका ऑब्जेक्ट है OBJ1। आपको ये बात समझ में आई, ये जो अभी ये बताया मैंने?
Yes sir.
जी सर।
जी सर, समझ आ गया।
अच्छा देखें, ये जो आपने ऑब्जेक्ट बनाया है यहाँ पर, तो इस ऑब्जेक्ट को आपने ऑब्जेक्ट 2 के बराबर कर दिया यहाँ पर, और फिर ऑब्जेक्ट 3 के बराबर कर दिया यहाँ पर। तो इस ऑब्जेक्ट 3 से चेंज किया आपने नेम को, तो क्या हुआ, वो सब में चेंज हो गया। ऐसे ही था ना?
जी सर।
अच्छा, मुझे अब ये
अब ये जो दहा है ना, ये ओ उसमें चला गया ना, स्विप में चला गया ना? ये आपने पहले एलेक्स को चेंज किया था।
अभी तो मैंने हटा दिया। अभी देखें, अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस OBJ3 को अच्छा ये typescript हमें ना ये करने नहीं देगा, इसको मैं वहां ले जाता हूँ javascript में।
सर फिर इसमें Garbage Collection कौन सा हुआ?
बता रहा हूँ। देखें OBJ1 को ना हम नल के बराबर कर देते हैं। तो अब मुझे बताएं कि 2 और 3 जो है इसमें भी ये होगा कि नहीं होगा?
होगा सर।
होगा, क्योंकि इनकी मेमोरी एक साथ ही साइज हुई है, एक कनेक्टेड है।
इनका रेफरेंस चेंज होता है, वैल्यू तो एक ही आती है।
सही, देखते हैं इसको। ये क्या है, नल के बराबर है। 2 को देखते हैं।
सब ऑब्जेक्ट वन ही सर, आपने नल कर दिया तो सभी नल आएगा फिर।
नहीं, शायद नहीं है, क्योंकि वो मेमोरी में तो सेव हो गया है ना।
सर, आप क्या पढ़ा रहे हैं? मेरा नेट नहीं चल रहा था, सॉरी, अभी मैंने join किया दोबारा।
मैं अभी Garbage Collection बता रहा हूँ आपको, देखें यहाँ पर।
सर ये कैसे आया? आपने ऑब्जेक्ट वन ही नल कर दिया तो सब प्रॉपर्टी एक्सेस ऑब्जेक्ट वन को ही कर रही थी। जैसे ऑब्जेक्ट टू में हमने ऑब्जेक्ट वन को मेंशन कर दिया, मतलब ऑब्जेक्ट वन से ही सब चलता हुआ आता, आपने ऑब्जेक्ट वन ही नल कर दिया था तो बाकी का आंसर कैसे आया?
तो कोड कैसे एग्जीक्यूट हो?
क्योंकि
सर।
बता रहा हूँ एक मिनट।
तो देखें ये OBJ1 के अंदर जो आपने दो वैल्यू लिखी है ना, नेम और एज, ये वाली वैल्यू यहाँ पर, ये नेम है और ये एज है। तो कैसा हुआ कि जो OBJ1 है जब आपने यहाँ पर बनाया तो उसका एक रेफरेंस जनरेट हुआ, OBJ2 का भी रेफरेंस बना, OBJ3 का भी रेफरेंस बना। तो जब यहाँ पर आप ये काम कर रहे थे ना, तो मार्कर और स्वीपर यहाँ पर ना इसको देख रहे थे। मार्कर जो है, मार्कर ने देखा कि क्या OBJ1 जो है उसके पास कोई रेफरेंस है, तो उसके बाद रेफरेंस यहाँ पर है और वो रेफरेंस जो है वो इस वैल्यू को शेयर कर रहा है। फिर मार्कर ने OBJ2 को देखा, उसके साथ भी यही था, रेफरेंस भी था और वैल्यू भी ये वाली मिल रही है उसको। तो OBJ3 जो है उसके पास ये रेफरेंस है, उसको ये वाली वैल्यू मिल रही है। तो कैसा हुआ कि जब आपने OBJ1 को यहाँ से नल कर दिया तो इसका रेफरेंस ब्रेक हो गया, इसका ये वाला रेफरेंस ब्रेक हो गया। और जैसे ही रेफरेंस ब्रेक हुआ तो स्वीप ने क्या किया, स्वीप ने इस OBJ1 को जो है वो उसकी मेमोरी Delete कर दी। अब जो है OBJ2 के पास का जो रेफरेंस था वो वैल्यू ले रहा है, OBJ3 भी रेफरेंस ले रहा है, लेकिन 1 को नहीं मिल रहा है क्योंकि उसका रेफरेंस जो है वो आपने नल कर दिया। जैसे ही आपने नल किया तो उसका रेफरेंस खत्म हो गया और वो स्वीप ने क्या किया, उसको मेमोरी से Delete कर दिया, उसको नल कर दिया। तो इस तरीके से क्या हुआ, OBJ1 जो है ना उसका रेफरेंस खत्म हो गया, लेकिन 2 और 3 के पास है। ये वाले जो काम है ना ये करवा रहे हैं स्वीप और मार्क, इसको Garbage Collection बोलते हैं।
सर मेरी बात सुने, आपने OBJ1 जो है आपने उसको ब्रेक कर दिया, नल कर दिया, तो फिर ये आगे किस तरह कोड चला रहा है? क्योंकि ब्रेक करने के बाद फिर आगे वापस से वही वैल्यू चला रहा है जो आपने ऊपर सिक्योर की हुई है।
वो वैल्यू उस तरह चला रहे हैं, अब कोड लाइन से चलता है ना ऊपर से। OBJ1 जब आपने बनाया तो उस वक्त तो इसके पास वैल्यू थी और रेफरेंस भी था। फिर दूसरे लाइन में उसने वो रेफरेंस क्या किया, अपनी वैल्यू OBJ2 को भी दे दी, एक रेफरेंस बन गया इसका। इस लाइन में क्या हुआ, OBJ3 के पास भी एक रेफरेंस बन गया। इस लाइन में आपने नल किया है ना, तो इस लाइन में आके उसका रेफरेंस खत्म हुआ, लेकिन इन दोनों के पास तो थी ना रेफरेंसेस।
जी।
तो OBJ1
जी है।
सर ये ऑब्जेक्ट में होता है या ये सब में ही हो सकता है ये?
के पास ये सब में हो सकता है। मैं आपको मार्क और स्वीप में बता रहा था कि वो किस तरीके से इसके रेफरेंस को खत्म करके ना Delete करता है।
सर दोबारा बताएं ज़रा, यहाँ से जो आपने OBJ1 को नल किया है तो 2 और 3 के अंदर वैल्यू किस तरह है अभी आप जो बता रहे थे?
तो सर इसमें क्वेश्चन आ सकता है।